Hello students, this is the 17th lecture of Electronic Measurement 1. In this session, we will discuss about electrodynamometer type instrument, its construction, working and its error. तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। Electrodynamometer टाइप जो instrument होता है वो सिमिलर होता है पीएमएमसी टाइप instrument के, बट पीएमएमसी में हम लोग मैग्नेट यूज़ करते हैं और यहाँ पर हम लोग जो है दो फिक्स्ड कॉइल यूज़ करते हैं। <clears throat> PMMC में हम लोग जो है मूविंग कॉइल को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, मैग्नेट के बीच में रखते हैं और यहाँ पर जो फिक्स्ड कॉइल के बीच में रखते हैं और जैसे ही हम लोग इनपुट देते हैं कॉइल को तो क्या होता है कि वहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है और हमारा जो है मूविंग कॉइल के अंदर रोटेशन होना शुरू हो जाता है। ओके, उसके बाद है कि यहाँ पर जो कैलिब्रेशन होता है इसका हम लोग डीसी से कैलिब्रेशन करते हैं और जो इसका मेजरमेंट हम लोग करते हैं इस instrument से एसी और डीसी दोनों हम लोग मेज़र कर सकते हैं विदाउट एनी मॉडिफिकेशन। सर्किट में हम लोगों को किसी भी टाइप का मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत नहीं है। Okay, this type of instrument जो है एम मीटर, वोल्ट मीटर और वाट मीटर की तरह भी यूज़ होता है, बट इन जनरल ये वाट मीटर की तरह यूज़ होता है। और दूसरी चीज़ कि इसका हम लोग फ्रिक्वेंसी मेजरमेंट में भी इसको हम लोग यूज़ करते हैं। This is the construction of electrodynamometer type instrument. इसको हम लोग डायनामोमीटर भी कहते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिएगा कि दो फिक्स्ड कॉइल है, एक मूवेबल कॉइल है, स्केल है, पॉइंटर है। तो यहाँ से इनपुट दिया और वो करंट जो है आई इनपुट दिया तो करंट जो है रोटेट होते हुए आ, मतलब बस कॉइल से होते हुए जो है आपके मूविंग मूविंग कॉइल में जाता है और उसके बाद जो है ये फिर हमारा मेज़र होता है। ओके, डिफ्लेक्शन यहाँ पर क्रिएट करता है। ओके, तो यहाँ पर सर्किट में कंप्लीट होता है और यहाँ पर डिफ्लेक्शन यहाँ पर इस करंट की वजह से यहाँ पर पॉइंटर में डिफ्लेक्शन आता है। तो आइए हम लोग देखते हैं फिक्स्ड कॉइल होता क्या है। तो fixed coil magnetic field produce करता है और जो कि टू सेक्शन में यूनिफॉर्म सेक्शन में डिवाइडेड होता है। इसको हम लोग टू इक्वल पार्ट्स में रखते हैं जो कि हमारा जो है मूवेबल शाफ्ट जो होता है उसको वो इजीली रोटेट करने में रोटेशन उसको इजीली अलाउ कर सके। ठीक है, नेक्स्ट आपका होता है मूविंग कॉइल। तो moving coil self sustaining coil होता है, इसमें कोई भी नॉन मैग्नेटिक फॉर्मर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। जनरली मेटेलिक फॉर्मर यूज़ करने का नहीं यूज़ करते हैं हम लोग यहाँ पर, यहाँ पर नॉन मैग्नेटिक फॉर्मर यूज़ करते हैं या फिर एयर कोर यूज़ करते हैं। ओके, इसका रीज़न क्या होता है कि मेटेलिक फॉर्मर यूज़ करने में एडी करंट जो है जनरेट हो जाता है while using the electric alternating current. AC current को यूज़ करने पर यहाँ पर क्या होता है कि एडी करंट जनरेट हो जाता है। ओके, और मूविंग कॉइल एक लाइट होना चाहिए, इसका कंस्ट्रक्शन रिजिड होना चाहिए और मूविंग कॉइल और फिक्स्ड कॉइल जो होता है वो दोनों एयर कोर्ड होता है, उसके सेंटर में जो कोर उसका होता है वो उसमें एयर फील्ड रहता है। ओके, नेक्स्ट है आपका कंट्रोलिंग स्प्रिंग या स्प्रिंग भी कह सकते हैं। तो कंट्रोलिंग स्प्रिंग जो है आपका कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइड कराता है by two control spring. Okay, आपका यहाँ पर दो साइड में देख रहे होंगे, यहाँ पर दो जो है साइड में आपका कंट्रोलिंग स्प्रिंग है। This is a hair spring. ये जो है आपका हेयर स्प्रिंग होता है और इस स्प्रिंग का दूसरा काम ये होता है, पहला तो कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइड कराता है और दूसरा काम ये होता है कि ये मूविंग कॉइल को करंट भी प्रोवाइड कराता है। नेक्स्ट आता है डैम्पर। तो एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग जो यहाँ पर प्रोवाइड कराता है, यहाँ पर यूज़ होता है, यहाँ पर एल्युमिनियम वेन्स हम लोग यूज़ करते हैं। ओके, एल्युमिनियम वेन्स जो कि <clears throat> स्पिंडल अटैच होता है स्पिंडल से लोअर पार्ट में, ठीक है, आपके मूविंग कॉइल के लोअर पार्ट में जो है ये अटैच होता है। ओके, नेक्स्ट है आपका शील्डिंग। यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड चूँकि मैग्नेट से ना ही जनरेट होकर के मूविंग सॉरी फिक्स्ड कॉइल से जनरेट होता है, तो उसका जो फील्ड होता है वो काफ़ी वीक वीक होता है, ठीक है। तो इसको हम लोगों को शील्ड करने का मतलब एक्सटर्नल इफेक्ट से इसको बचाने की ज़रूरत होती है, इसीलिए यहाँ पर हम लोग शील्ड का यूज़ करते हैं। ओके, शील्डिंग करते हैं। आ, इसको हम लोग जो है लैमिनेट करते हैं हॉली हॉलो सिलेंडर से। ओके, नेक्स्ट है आपका working of dynamometer type instrument, electrodynamometer type instrument. तो यहाँ पर जो होता है कि जब इंस्ट्रूमेंट को हम लोग सर्किट से कनेक्ट करते हैं तो इसका जो operating current operating current flow होता है, इसके वजह से क्या होता है कि हमारा जो कॉइल के अंदर जो है मूविंग कॉइल के अंदर मैकेनिकल फोर्स जनरेट होता है, ठीक है, जिसके वजह से क्या होता है कि हमारा मूविंग कॉइल मूव करता है तो और मूविंग कॉइल मूव करता है तो हमारा जो है पॉइंटर स्केल के ऊपर, मतलब स्केल के पास भी वो पॉइंटर भी रोटेट करता है। ड्यू टू दोनों अटैच होते हैं, इसकी वजह से मूविंग कॉइल के रोटेट होने की वजह से हमारा पॉइंटर भी रोटेट होता है। ओके, अब जो है डिफ्लेक्टिंग टॉर्क पॉइंटर उस कंडीशन पर रेस्ट पे आता है, एट इक्विलिब्रियम कंडीशन पर जो है हमारा पॉइंटर रेस्ट पे आता है, उस कंडीशन पर डिफ्लेक्टिंग टॉर्क और कंट्रोलिंग टॉर्क दोनों इक्वल होता है। ओके, नेक्स्ट है हमारा कि करंट को रिवर्स करने से यहाँ पर जो है फील्ड जो होता है कॉइल का वो भी रिवर्स हो जाता है, ठीक है। करंट को अगर हम लोग रिवर्स करते हैं, दैट मीन्स पोलैरिटी अगर हम लोग रिवर्स करते हैं तो फील्ड भी क्या आता है, रिवर्स हो जाता है और डिफ्लेक्शन डिफ्लेक्टिंग टॉर्क जो होता है वो उसमें चेंज नहीं आता है। ओके, तो जिसकी वजह से हम लोगों को ये क्लियर होता है कि एसी और डीसी दोनों में ये वर्क कर सकता है। अब नेक्स्ट इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज देखते हैं। तो सबसे पहले एडवांटेज देखते हैं। तो ये एसी और डीसी दोनों में वर्क करता है और इसमें जो है एडी करंट और हिस्टेरिसिस लॉस जो है नहीं होता है। रीज़न क्या है कि इसमें हम लोग मैग्नेट का यूज़ नहीं करते हैं। इसका डिसएडवांटेज क्या होता है कि इसका टॉर्क वेट रेशियो जो है वो काफ़ी स्मॉल होता है, जिसकी वजह से इसमें फ्रिक्शन जनरेट होता है। ओके, इसका स्केल जो है यूनिफॉर्म नहीं होता है। नेक्स्ट, और उसका बात है कि यहाँ पर जो स्क्रीनिंग होता है इंस्ट्रूमेंट का, ये जो है स्ट्रे फील्ड इफेक्ट। यहाँ पर नेक्स्ट है कि स्क्रीनिंग जो होता है इंस्ट्रूमेंट का, इसमें क्या होता है कि stray field effect, that means कि एक्सटर्नल फील्ड को से हम लोगों को इसको बचाना होता है। ओके, और दूसरा है नेक्स्ट है कि ये जो इंस्ट्रूमेंट होता है कॉस्टलियर होता है। ओके, इसी वजह से ये जो है काफ़ी रेयर यूज़ होता है। अब हम लोग इसमें एरर्स देखते हैं तो एरर्स में क्या होता है कि लो टॉर्क वेट रेशियो, तो लो टॉर्क हम लोग टॉर्क वेट रेशियो हाई रखने का रीज़न है कि जितना आ, ये रेशियो होता है आपका जो कोल कॉइल का जो वेट होता है, ठीक है, और जो टॉर्क होता है डिफ्लेक्टिंग टॉर्क जो जनरेट होता है उसके वजह से, तो टॉर्क जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा हमारा सेंसिटिव instrument हमारा सेंसिटिव होगा। तो टॉर्क हाई होने से instrument सेंसिटिव होता है। तो अगर अगर हमारा टॉर्क का वैल्यू लो होगा या फिर टॉर्क नॉर्मल है एज इट इज़ है और हमारा वेट बढ़ जाता है तो भी ये रेशियो क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो यहाँ पर है कि यहाँ क्योंकि हमारा जो मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस होता है कॉइल से वो एरर फील्ड हो सॉरी एयर फील्ड होता है, उसके वजह से क्या होता है कि फ्लक्स जो जनरेट होता है उसमें वो काफ़ी लो होता है, ठीक है, क्योंकि स्मॉल करंट और उसके वजह से क्या होता है कि टॉर्क भी काफ़ी लो होता है, फ्लक्स लो होता है तो टॉर्क भी लो होता है, जिसके वजह से क्या होता है कि एम ये एम एम एफ जो मूविंग कॉइल में जनरेट होता है इंड्यूस्ड एम एम एफ, उसका वैल्यू जो है वो भी लो होता है। तो उसको इंक्रीज़ करने के लिए दो चीज़ कर सकते हैं हम लोग, या तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि करंट को बढ़ा सकते हैं या तो नंबर ऑफ टर्न्स को बढ़ा सकते हैं। तो करंट को इंक्रीज़ कर करंट को हम लोग इंक्रीज़ नहीं कर सकते, 200 मिली एम्पेयर से इंक्रीज़ नहीं कर सकते, क्योंकि इससे हम लोग हाई करंट से हम लोगों का हीट काफ़ी जनरेट होता है, तो इसलिए हम लोग जो है 200 मिली एम्पेयर का ही करंट इसमें हम लोग इनपुट करते हैं। बट जब हम लोग जो है कॉइल का नंबर ऑफ टर्न्स इंक्रीज़ करते हैं तो कॉइल का साइज़ बड़ा हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि टॉर्क तो वही है बट वेट जो है साइज़ बड़ा होने से हमारा कॉइल का वेट बढ़ जाता है, जिसकी वजह से टॉर्क वेट रेशियो जो है वो बढ़ जाता है और हमारा जो सिस्टम है वो थोड़ा सा लेथार्जिक दैट मीन्स के लो सेंसिटिव हो जाता है और उसमें जो है फ्रिक्शन के सॉरी फ्रिक्शन जनरेट होने लगता है, जिसकी वजह से इसका सेंसिटिविटी क्या हो जाता है, घट जाता है। तो इसको रिड्यूस करने का बस एक ही तरीका है कि जब हम लोग जो है डिज़ाइनिंग करें Electrodynamometer टाइप instrument का, तो उसको थोड़ा ध्यान से डिज़ाइन करें। ओके, नेक्स्ट है आपका फ्रीक्वेंसी एरर। तो फ्रीक्वेंसी एरर जो इलेक्ट्रो Electrodynamometer टाइप instrument में होता है वो variable self reactance of coil की वजह से होता है, ठीक है, विथ फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी के वजह से जो है वहाँ पर सेल्फ रिएक्टेंस जो कॉइल का होता है वो वेरी करता है। और in case of in case of volt meter, तो इसको रिड्यूस करने के लिए जो वोल्ट मीटर का जो कॉइल वाइंडिंग होता है उसको हम लोग स्मॉल पार्ट में, पार्ट ऑफ सर्किट में उसको हम लोग क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं, जिससे क्या होता है कि इंडक्टिव रिएक्टेंस को ये क्या करता है कि स्मॉल कर स्मॉल फ्रैक्शन में ऑफ टोटल इम्पिडेंस, इसको स्मॉल फ्रैक्शन में ये डिवाइड कर देता है। ओके, तो जब हम लोग वोल्ट मीटर पढ़ेंगे, Electrodynamometer का जब एप्लीकेशन वोल्ट मीटर में पढ़ेंगे तो हम लोग इसको फर्दर डिस्कस करेंगे कि रिएक्टेंस की वजह से इसमें कैसे सॉरी फ्रीक्वेंसी की वजह से इसका रिएक्टेंस कैसे वेरी हुआ और इसमें क्या क्या कैसे एरर जनरेट हुआ। ओके, नेक्स्ट है हमारा एडी करंट एरर। तो the effect of eddy current error is produce a torque as result of coupling between moving coil and adjacent metal part. हमारा जो डिवाइस या फिर इंस्ट्रूमेंट जो होता है उसमें मूविंग कॉइल और फिक्स्ड कॉइल के अलावा भी और मेटल पार्ट्स होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि एडी करंट का एडी करंट जनरेट हो जाता है और उससे क्या होता है कि एक टॉर्क भी जनरेट होता है। तो <clears throat> तो इसको रिड्यूस करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि जो मेटल जो होता है कॉइल सपोर्ट के लिए या फिर जो भी एक्स्ट्रा मेटल हम लोग यूज़ करते हैं उसको हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हैं कि मिनिमम रखें और जो है हमारा मूविंग कॉइल से हम लोग थोड़ा उसको डिस्टेंस बना करके रखें। ओके, इससे क्या होता है कि एडी करंट को हम लोग को रिड्यूस कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका हमारा एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड एरर। इसको हम लोग स्ट्रे मैग्नेटिक फील्ड एरर भी कह सकते हैं। तो हमारा जो इलेक्ट्रॉनो Electrodynamometer का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो काफ़ी वीक है, तो इसको जो है एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड से आ, हमारा जो है इसको मतलब बचाना होगा, प्रोटेक्ट करना होगा। रीज़न क्या है कि अगर हमारा इंटरनल वीक है और एक्सटर्नल अगर हमारा स्ट्रांग होगा, जिसकी वजह से हमारा डिफ्लेक्शन पर इफेक्ट पड़ सकता है। ओके, तो this type of this also causes error in measurement, तो इसकी वजह से हम लोग शील्डिंग करते हैं। ओके, नेक्स्ट है टेम्परेचर चेंज। तो हाई करंट आर्क, जैसे ही करंट कॉइल में जो है हाई करंट कैरी करता है तो जिसकी वजह से हीट होता है। ओके, हीट जनरेट होता है, तो इस हीट की वजह से भी क्या होता है कि एरर्स जनरेट होता है। तो जिस इसको रिड्यूस करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक कंपनसेटिंग रेजिस्टेंस का हम लोग यूज़ करते हैं, जो कि हाई टेम्परेचर इफेक्ट को हम लोगों का क्या करता है, कंपनसेट करता है, जिसको हम लोग स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस भी कहते थे पीएमएमसी में। तो यहाँ पर भी स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस ही होगा। ओके, तो this is all for today session. Thank you. Till then keep learning, keep watching.